दूसरी बात, इनडायरेक्ट बेनिफिट्स क्या हैं? इंजीनियरिंग की पढ़ाई करने से सबसे बड़ी बात है कि जो हमारा टेम्परामेंट बनता है वो साइंटिफिक टेम्पर बनता है। अगर आप सीए हैं तो आपका टेम्परामेंट ऐसा है कि आपको कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस ज़्यादा समझ में आता है। जिस व्यक्ति के चिंतन का तरीका इतना तार्किक होगा, इतना वैज्ञानिक होगा, निश्चित तौर पर किसी भी सिविल सेवा में, किसी भी डिपार्टमेंट में समस्याओं का समाधान ज़्यादा बेहतर तरीके से करेगा। और समस्याओं का समाधान करने की ये जो अप्रोच है, साइंटिफिक मेथड है, ये साइंटिफिक मेथड इंजीनियरिंग में, मेडिसिन में, बीएससी में पूरे पढ़ाई के दौरान लगातार सिखाया जाता है और धीरे-धीरे वो हमारे अनकॉन्शियस या सबकॉन्शियस माइंड का हिस्सा बन जाता है। और जिसका सबकॉन्शियस माइंड साइंटिफिक है, आप मान के चलिए कि जीवन के किसी भी क्षेत्र में उसकी डिसीजन मेकिंग की पावर बेहतर होगी, उसकी समस्याओं के समाधान की, प्रॉब्लम सॉल्विंग की अप्रोच बेहतर होगी।